हेलो नमस्कार किसान भाईयो स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में और आज हम बात करने वाले हैं एक और लेटिस्ट मॉडल की 2023 के अंदर रिसेंटली मॉडल होने वाला यह टेक्टर का और दोस्तों हम आपको इस वीडियो में पूरी इंफॉर्मेशन देने वाले हैं इस ट्रेक्टर के औल फीचर्स के बारे में पूरी जानकारी देंगे अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा दोस्तों हम कोबोटा की यह आने वाले कोबोटा का M.U. 55-0 तो मॉडल होने वाला है इसकी पूरी जानकारी आपको हम इस वीडियो में देने वाले हैं तो वीडियो में एंड तक बने रहीएगा दोस्तों और इस ट्रेक्टर की पूरी इंपरमेशन हम देगे हैं प्राइस से लेके ट्रेक्टर का इंजन विंजन सब्री जानक कंपनी है दोस्तों जो की बहुत बढ़िया ट्रेक्टर कंपनी आई है और यह वीडियो हमने सूट किये गुणा के अंदर ठीक है कोटा सौरूम पर यह वीडियो सूट किये और यहां देख लेते कोटा के ओल फीचर के बारे में तो ट्रेक्टर को जब हम सामने से देखते सामने से बहुत ही जवरजस्त और दांसूं लोग हमारे सामने आता दोस्तों यहां पर देखे तो ट्रेक्टर जो है फोर वाई फोर में मिलता है यानि फोर वील ड्राइब में ट्रेक्टर आपको देखने को मिल जाता है और कापी हभी डूटी इसमें फ्रेंट एक्सल से कवर्ड मिल जाता है जिससे इसमें ग्रीस देने में या धूल मिठी नहीं लगेगी इससे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी यानि मेंटिनेंस प्री रहने वाली यह चीज और देखें फ्रेंट एक्सल को देखें आप तो फ्रेंट एक्सल बहुत मजबूत बनाएगा दोस फ्रेंट एक्सल की जो है पावरे स्टेरिंग का जो रॉड है उसको पूरी तरह से कबर किया गया जोस्तों पूरा ध्यान रखा गया एक एक चीज का इस टेक्टर के अंदर ठीक है और आप सामने से देखें तो भई टेक्टर में दो हेलोजन हेड लाइटे मिलती है यह जो साथी साथी इसको ब….शाली से कबर सायलेंसर जिस से अगर गलती से हथ भी लग जाए है तो जलने भूलने का काम घदम है आप आगे के टायर देखें तो पांट इसमें आप के टायर मिल जाते है दूस्तों 95 24 के आगे के टायर जो है बहुत बढ़िया silencer दिया गया साथ ही इसके प्लेटफॉर्म को देखें तो प्लेटफॉर्म भी काफी स्वांदार और अट्रक्टिव बना गया दूस्तो इसका और पीछे के टायर की बात करें तो पीछे के टायर भी आपको इसके डायर करें और पीछे के टायर आपको को मिलते इसमें 16-29-28 पाइंनों प्याइए चैक्टर में आठ देकने को मिलते हैं और आगे हम बात करते हैं पंद्सकों के और फीचर्स की तो मिल देखें दोस्तो 4y4 का लोगो यहां मिल जाता है और इंडिकेटर जो है बहुत बढ़िया तरीके से बनाएगा है बहुत अट्रक्टिव डिजाइन में बहुत अलग तरीके से इसके साइड इंडिकेटर देखने को मिलते हैं साथ ही हम प्लेटपॉम की तरफ जब नज़ा डा जाती है जिससे आपके टेक्टर के जो है प्लेटपॉम पर घिसाब विसाब नहीं होगा और कलर नहीं जाएगा बहुत बढ़िया तरीके से जो है पैर भी नहीं फिस लेगा ठीक है और यहां प्रॉपर साइड सिप्ट गेर बॉक्स के साथ यह टेक्टर आता है इस गेर लीवर ठीक है यहां आप देखें इसके डैसबोर्ट को तो यह इसकी स्टेरिंग है इस प्रकार की बहुत बढ़ी है छोटी सी स्टेरिंग मिल जाती है साथ ही इसकी इंस्टुमेंट कलस्टर को देखें तो भई इसमें आपको एनलोग प्लस डिजिटल दोनों जमाने की जबते बढ़ी है सभी टेक्टरों में जो है अनलोग प्लस डिजिटल यह आ रहा है और यहां आपको डीसी पीसी लीवर को देखने को मिल जाते हैं तो बिलकुल मटगाट से अटेच मिलेंगे और डीसी पीसी लीवर दोस्तो यानि लिप्ट पोजिशन लीवर ज देखने को मिल जाती है और यहां पर आपको डुल के लिज्वाप्सान मिलेगा इस तक डीसी साक्में जाता है लीवर यहां देखने को मिलता है दोस्तों यहां से आप हाई लो मीडियम करके तीन प्रकार की गयर लगा सकते हैं यानि इसमें आप चार रिवर्स में और 12 फोरवर्ड में हो ठीक है अब यहां पर आप देखें तो यहां पर आपको मोबाइल रखने के लिए प्रोपर स्पेस मिलता है साथी यहां आपको जो है चा्भी का सुच में जता है यह टार का अन बाला सच मिल जाता है यह ऐसाँ सब्सक्राइब करने का लीवर आपको यहां देखने को मिलता है साथी प्लेटपॉर्म देखे बहुत बढ़िया टेक्टर का प्लेटपॉर्म बनाएगा जोस्तों और यहां पर एड़ेस्टवल सीट आपको देखने को मिलती है जिसको आप अपने बजन के इसाप से अपने इ सबस्क्राइब दोस्तोप 2 लीटर कीवोटल आराम से इसमें रख सकते हो सीट से लगा हूआ साथी यहां पर फाइवर का टूल्बोक्स आपको देखने को मिलता है और एक रआपको देखने को मिलता है यह पीछे के दोनों इंडिकेटर और लाइटे बगेरा हो गई जो की क तो यहां पर आप नमर प्लेट लगा वह यह तो टूबलिंग लगी हुई यह टूबली बॉक्स हो गया ठीक है और दोस्तों मैं आपको बता देता हूं यह बोतल हो गया ठीक है अभी हम आते हैं कहां पर यह 12 बोल्ट के सोकेट पर यहां 12 बोल्ट का सोकेट मिल गया अगर पी सेंसिंग पॉइंट को अगर्व मिलते हैं और दोस्तों यहां पर आपको पीटियों मिल जाता पीटियों की बात और देखें दोस्तो इधर साइड से भी टेक्टर का लुक बहुत जवर जस्त आपको देखने को मिलता है ECDIS की वेजिंग भी मिल जाती है पता नहीं यह क्या चीज़ है यहां साइड में आपको मिरर मिल जाता है Side Mirror के साथ यह टेक्टर आने वाला है मलब अब सभी टेक्टरों मिलता Side Mirror तो इसमें भी आपको Side Mirror देखने को मिल जाता है और इस टेक्टर की अगर Price Range की बात करें तो यह टेक्टर दोस्तों साले 10 लाग रुपे से लेकि 11 लाग के आसपास आने वाला है जो की बहुत बढ़ी है कीमत है इस टेक्टर की यहां पर आपको Water Separator देखने को मिलता है जो की बहुत बढ़ी है Water Separator होने वाला है Dual Diesel Filter इस टेक्टर में आपको देखने को मिल जाते हैं जो की आपके टेक्टर के Engine को Maintenance Free रखने वाले है water separated आपके अलेटे सिस्मट के अम को मेंटेंस फिरी रखने वाला चार बोलव फोर वंव फोर विल ड्राइए cds इन्जेर में आपको धेक्टर में आपको देखने को मिल जाता कि e c d i s engine के साथ यह ट्रक्टर आता है कोबोटा का कोबोटा पच्पन जीरो दो यहां पूरा चार्ट आपको देखने को मिल जाता है इस ट्रक्टर में कौन सा पॉइंट कहां पर है यह आपको जो है चार्ट बना हुगा मिलता है इधर साइड में आपको साथ इसके sticker की बात के तो sticker बहुत बढ़िया बनाएगा दोस्तो और यह देखिए made in Japan Japan की company है दोस्तो और बहुत बढ़िया ट्रक्टर है इस ट्रक्टर में vibration बिल्कुल भी नहीं होता दोस्तो आप इस ट्रक्टर को जब चलाएंगे तो आपको महसूस नहीं होगा कि हम ट्रक् बॉनट के नदर engine कैसा है और बॉनट के अंदर स्क्राइख क्या क्या आपको मिलता है जो कि हम ने अभी तक इतनी वीडियों में नहीं बताया तो जाती है इसमें ड्राइट का dual element वाला ड्राइ टाइप का डूल एलिमेंट वाला फिल्टर मिल जाता है पिछ चॉकिंग सिस्टम के साथ अगर चॉक होता तो यह इंडिकेट कर देगा आपके इंस्टुमेंट कलस्टर पर यहां पर आपको बैटरी मिल जाती है एक्साइड की बैटरी आपको देखने हो मिलती है साथ इस्ट्र के कूलिंग की बात करें तो लिक्यूट कूल इंजिन इस्ट्र में आपको देखने हो मिलता है जो कि काफी शांदार है जब हम बॉनट को को खोलते हैं तो दोस्तों बॉनट के अंदर एक फंप लगा हुआ होता है जैसे हम चाबी को प्रेस करेंगे तो ऑटोम रही हैं सामने आपको होरन मिल जाता है यानि इसके रेडियेटर को देखें तो रेडियेटर भी कापी मजबूत बनाएगा दोस्तों डबल डबल जाली इस ट्रेक्टर के रेडियेटर पर लगाई गई है जिससे रेडियेटर पूरा कच्रा नहीं पहुंच पाए और पानी आपके इंजन को मिलता रहे यहां साइलेंसर कर देखें तो इसकी जो है ड्रमी जो बॉक्स रहता है बड़ा साइलेंसर का बॉनट के अंदर मिलता है सिर्क पतला सा पाय आपको आपको भार की ओर निकला हुआ देखने को मिलता है इस टेक्टर में दोस्तों आपको इ बिजल इंजिन इस ट्अक्टर में आपको देखने को मिलता है साथी स्ट में अफर neat पाइनिस कराने पर, क्योंकि हर बैंक की अलग-अलग iंक्रेट होगी है, कोई सै बैंक सार काइनल फायनिस कराने वाले हैं, क्वाओं बारा परिसेंट फाल को फायनिस कराने वाले हैं और मिनिमम्म आप जो है डाउन पेमेंड में दो लाग रुपे जमा करके इस टेक्टर को उठा सकते हैं, दो लाग रुपे जमा करके आप इस टेक्टर को ले जा सकते हैं, तब इस टेक्टर बहुत सांदार जानदार और काम्याब टेक्टर होने वाला दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को कीजिएगा लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरू कर दीजिएगा दूस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में किदी नए टेक्टर की जानका दिक्साद तब तक के लिए जै हिन जै वारत जै राम जी की धन्यवाद